है लो दोस्त कैसे हैं सब ठीक आप चलिए चलते हैं देखिए अगसे हम हिंदी की क्लास आप लोगों कि लिए अपने यूटूब चैनल दर एजू केसन मंत्रा पे लेकर आए हैं और यह हिंदी की पहली क्लास है और पहली ही क्लास में हम कुछ ऐसा करेंगे जिससे आपका एक स बियू है भी आपने खी सकते हैं या इस चैनल को एक-दो-बार आप देख लेंगे तभीी ये बिल्कुल आपका किलियर हो जाएगा तो बिना लेट की हुए चलिए हमारे चैनल पे चुड़ते हैं वर्ड माहा चैक्टर के साथ ठीक चलिए देखेगा सबसे पहले देखेगा वर्ड माहा में होता है वर्ड होता है क्या होता है वर्ड होता है तो देखिए ना बिल्कुल लिखा गया है वहाँ छोटी से छोटी दोनी जिसके टुकडे नहीं कर सकते हैं क्या कहलाता है वन कहलाता है जैसे देखिए ना मैंने लिखा यहाँ पर वन लिखा है अच्छर लिखा है और ध्वनी लिखा है तो अच्छर आ का मतलब नहीं होता है चर का मतलब आप लोग बिल्कुल चर का मतलब क्या होता है मतलब जो चय ना हो ठीक है ना तो वही क्या होता है अच्छर होता है और वर्ड क्या होता है या अच्छर क्या होता है या ध्वनी क्या होती है कभी कभी आपसी यह सम्पूछ लेता है ठीक है ना तो सनी के लिए बस तो यकी पशहार्ई है वह जोटी से छोटी धुनी जिसके टुकटे नहीं कर सकते हैं, क्या कहलाता है? वर्ण कहलाता है ठीक है विउगना अब ङुटम ब्रहना है पॉसकार है सराय की घरी लें गुटमिने फेना डょब क्या है कि है तो क्या हो गया वर्ड हो गया यही क्या हो गया वर्ड हो गया तो वहाँ छोटी से छोटी धोनी जिसके टुकड़े नहीं कर सकते हैं जिसके क्या नहीं कर सकते हैं तुकड़े नहीं कर सकते हैं क्या रहलाता है वर्ड कहलाता है बिल्कुल सेवर के लिए कोई डाउट तो बिल नहीं कर सकते हैं, मैंने कहा आ के टुकडे करके दिखाओ, नहीं होगा, मैंने कहा ता के टुकडे करके दिखाओ, नहीं होगा, मैंने कहा चा के टुकडे करके दिखाओ, नहीं होगा, तो यह क्या हो गया, वर्ण हो गया, चलिए देखिएगा, पा क्या हो गया, वर्ण हो गया अब इस पे हम चलते हैं ठीक अब देखिए गा वर्ड और माला अच्छा एक चीज बताइए माला क्या होता है सबको पता है साधियों में माला पहनाई जाती है दूलहा या दूलहा एक दूसरे को माला पहनाते है राज़ीत में आप देखते हैं कि जो बिजेता है उसको लोग मालाओं का हर पहनाते हैं मालाओं का फूल पहनाते हैं ठीक है तो उसमें आप देखते होंगे माला में क्या होता है कि एक फूल दो फूल तीर फूल ऐसे एक के एक दूसरे से क्या होते बिल्कुल कनेक्ट होते हैं ठीक है तो वही चीज यहाँ पर हमको माला में क्या करना है कनेक्ट करना है लेकिन किसको करना है वर्ड को कनेक्ट करना है तो यह वर्ड हो गए ठीक है यह आपका माला हो गया और इनको जोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा वर्ड माला हो जाएगा तो देखिएगा इसमें क्या है वर्डो का प्यास्थित समू क्या होता है वर्ड माल में आपको मैं बता रहा हूं वर्डों का बेवस्थित समूं देखिए गाँ अच्छा एक चीज बताएगा अभी फूल है मालिया फूल क्या है आप नोंको पता है ठीक है तो उसको क्या करेंगे आप बेवस्थित समूं में ही करेंगे तभी तो माला तयार होगा एक फूल के उपर दूसरा दूसरे उपर तीसरा बिल्कुल उसको माला तयार कर लेते हैं तो बस उसी तरह क्या करना है कि वर्डों का मिल्कुल क्या करना है तुमको ब्यावस्थित समूं करना है तो वही क्या कहलाएगा वर्ड माला कहलाएगा ठीक तो यह भी समस्ते मिल्कुल खिलियर हो गया होगा चैनल द्ठाथ चलते हैं इसे प्याहँ कर देते हैं ठीक है तो देखिए आप तो चल ये बंस दो को में पस्प्शा जाएं एक 111 सबस्कों में पताो करवाती है कई exam conduct करवाती है उसमें आप प्रीडियस में जाके देख लीजिएगा कितनी बार पूछा गया है कि कुल वर्डों की संख्या कितनी होती है तो आज बिल्कुल लिख लीजिए और नोड कर लीजिए और एक नंबर सेवर है आपके पेपर में आना ही आना है और आए अकि सभार गया कितनी है बावन बावन बिल्कुल note down कर लीजिए और इसके पहले मैं ने बताया तो आप लोग बिल्कुल छोटी से फोटी धोली वर्डों में ने बताया ब्याषम का पढ़ेंगे और पूरी हिंदी पढ़ेंगे हमारी इस दाएजुकेशन मंतरा की जो इस्कीम है सिपाही के बच्चों के लिए उसमें क्या है कि हम सीपाही के बच्चों को बिल्कुल फ्री में ठीक है क्लास कंडेक्ट करवाएंगे इसके अलावाँ आपको यस्टी कंडेक्ट में मिल जाएंगे ठीक तो चलिए ठीक है स्वरों की संख्या कुल कित्ती होती है रटने वाली चीज है 11 ठीक है बड़ों की संख्या बावन स्वरों की संख्या 11 यह भी देख लिए एक बार बेंजन की संख्या कित्ती होती है 41 ठीक है लेकिन यहां देखिएगा यह थोड़ बेंजरों की संख्या यही मैं लिख दे रहा हूं ठीक ना ऐसे पूछे का बेंजरों की संख्या या कुल बेंजरों की संख्या तो आप को जो है 33 मारना है कितना मानना है 33 मानना है बेंजरों की संख्या कितनी होती है 33 होती है वैसे बेंजरों की संख्या 41 होती है अब आप कहेंगे भी सार तो आपको कन्फ्यूज कर दिये मैंने कहा बोलो क्यों कन्फ्यूज कर दिये देखिएगा जब कभी भी आपसन में 41 और 33 दोनों आ गए तब भी 33 के साथ जाएंगे और अगर आपसन में 33 ही नहीं है तो 41 के साथ चले जाएगा कैसे कीलियर होगा मैंने कहा अगर आपसन में 41 और 33 दोनों है तो आपका उतर 33 होगा अगर आपसन में सिर्फ 41 है और 33 आपसन में नहीं है तो आपका उतर क्या होगा 41 होगा तेलबूल के लिए चलिए चलते हैं आगे बढ़ते हैं वही चीज़ देखिएगा यहाँ पर डिफाइन किया गया है वर्डो की संख्या पाउन बता चुका हूँ इसमें स्वर कितने होते हैं 11 होते हैं और बेंजर कितने होते हैं 41 होते हैं लेकिन उत्तर 11 और 33 में आपको 33 ही प्रिफर करना होगा और जब 33 में यह 41 मार दीजिए लगा चलिए चलते हैं आगे चलते हैं आप देखिएगा हमने आपको वर्ड बता दिया वर्ड माला बता दिया वर्डो की संख्या बता दिया तो अब बिना लेट किये हुए आगे बढ़ते हैं और अब हम बताएंगे स्वर क्या होते हैं ठीक है तो चलिए बिल्कुल चलते हैं उससे पहले उपर वाली चीज़े बिल्कुल आप रफ कर दे रहे हैं ठीक है कोई दिक्कत कमेंट सेशन है वहाँ पर जाके आप कमेंट करके आप दुवारा पूछ सकते हैं कोई भी प्रस्ण हुआ जो आपको हिंदी में दिक्कत कर रहा है हमारे इस कमेंट सेशन की माद्य हमसे बिल्कुल हमसे चुड़कर पूछ सकते हैं बिल्कुल कमेंट सेशन हमारे तीम या भाम उसको बिल्कुल भड़ते हैं और समय से आपको उतर दिया जाए रहा ठीक है, तो देखिएगा स्वर, स्वर बिल्कुल देखिएगा लिखा भी गया न, एक बार खिल से लिख दे रहे हैं, स्वर क्या होते हैं, ठीक है, तो ये चीज ध्यान दीजिएगा, स्वर बिल्कुल क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, तो बिल्कुल स्वतंत्र सबको पता है कि जिसके उबर किसी का लगाव ना हो, जो अपने मन का मालिक हो, उसी को बोलते हैं स्वतंत्र, ठीक है? जैसे भारत ये क्या है? स्वतंत्र देश है, संप्रभु देश है, ठीक है ना? कि भारत के ऊपर कोई विदेश या कोई आधर कंट्री किसी भी प्रटार का कोई प्रेशर नहीं डाल सकता है, क्यों? क्योंकि वह अपने सारे फैसले खुद लेता है, ठीक है? उसी को क्या बोलते हैं? स्वतंत्र, लेकिन क्या 1947 से पहले भारत स्वतंत्र था? नहीं, तो आप होगे फिर क्या था? फर्तंत्र था किसका? अंग्रेज होगा. चलिए ठीक है, हिंदी में देखते हैं, 법 को सब्झी अजी के चीजिए हैं. तो स्वतंत्र क्या होते हैं? आप यहां स्वतंत्र होते हैं, इसका ये मतलब हो गया, भईया स्वतंत्र को किसी की भी सहाय्ता की प्रटी तो देखिए गां यहां पर इवासा बिल्कुल लिखा गया है आप बिल्कुल उसको नोट दर लीजिए और रट लीजिए ठीक रटने की ज़रूर नहीं देखिए यहां चैनल पर सारी चीए समझना है रटने की कुछ रूबत नहीं है आप खुद ही रट लेंगे यह यह मतलब हो गया स्वर पे किसी का प्रेसर नहीं है यह किसी की सहायता वहता नहीं लेते हैं बल्कि दूसरों की क्या कर देते हैं सहायता कर देते हैं तो देखिए गां लिखा गया है जिन वार्डों का उच्छारन क्या लिखा गया है जिन वार्डों का उच्छारन बिना र जाते हैं ठीकें अब रही बाख सोरों की संख्या कितनी होती है स्केट मैंने पहले ही बता दिया कुल सोर कितने होते हैं ठीक है कौन-कौन से होते यह लिखा गया यह ऑप अलोगे जोते हैं अब दखियेगा जो सोर होते हैं Probably होते हैं 11 ठीक है लेकिन अभी हाली में एक एक जाम यूपी ट्रबल सी ने कंडेक्ट करवाई थी और उसमें पूछ लिया था स्वर कितने प्रकार के होते हैं ठीक है के होते हैं हैं चलिए मैं आको आपशन दे रहा हूँ आप अपना उत्तर हमारे कमेंट सेसं में जाकर दें पहला अपसण है दस दूसरा अपसण है wy mascara ठीस्रा अपसण है 3 और चौथा आपसं है 12 चलिए बताईए हमारे कमेंट्सेशन में तो देखेए इस में क्या हुआ लोग यही दीमाप में वैठा लेते हैं कि सुर 11 होते हैं सुर 11 होते हैं और जैसे ही उनसे question पूछा सुर कितने प्रकार के होते हैं तुरंट भी आपसमें देखते हैं 11 उत्तर बार के बिलकुल का लेते हैं कि मेरा एक नमबर बिल्कुल से और हो गया जी नहीं प्रस्न पूछा गया है प्रस्न पूछा क्या गया है ठीक है देखिए आयोग का काम है वो आपसे गल्दियां करवाएगा लेकिन हमारा क्या काम है कि वो गल्दियां आपसे ना हो इसी दिए दाय जूकेसन मंत और यहां लिख लीजिए इन तूर विर सुर्फार की होते हैं तुम यहां लिख लीजिए सुर्फार टीन प्रकार की होते हैं स्वार की कतनी संख्या होती है ग्यारा अब देखिए अब किदे प्रकार की हो गए इसको बीवे रफ दे रहे हैं आप लोगा को उमीत करते हैं बिल्कूर ञण से समझ में चीज़ें आ रही होंगी तो देखे तीन प्रकार के होते कौन कौन से है मैंने एक हास स्वर कितने प्रकार के होते है तो तीन प्रकार के होते है ठीक है स्वर कितने प्रकार के होते है तो होते कौन है एक देखेगा हास क्यों स्वर होता है ठीक है होता है ठीक है पुलूप्धु ग्यारा प्रकार फिंग्यारा प्रकार कई आध वीड़ुण ठीर आ अब देखेंगा एक करके हम इसका इक्सपेंद करने हासुस्वर क्या होते हैं तो हासुस्वर ठीक तो पहली चीज है हासु का मतलब क्या होता देखेगा हिंदी में जितने भी सब्द होंगे हर सब्द का कुछ ना कुछ मतलब होता है इसलिए मैंने बताया कि वर्णमाला में क्या होता है कि वर्ण का स्थार्थत सम्हूं जिससे एक अर्थ निकले वही वर्ड माला में सामिल होंगे ठीक है आगे सब्द रचना में हम पढ़ेंगे वहां चीजें और खिलियर होंगी लेकिन इसतना जानिएगा कि वर्डों का ब्युस्थित सम्हूं ठीक है तो देखिए का हासु सर्थ तो सब दिर्गर का क्या मतलब होता है बड़ा या जादा होता है ठीक अब देखिएगा दोनों में तो देखिएगा हासु का क्या मतलब हो गया कमी दिर्गर का मतलब हो गया जादा आप दोनों की हम पर यहां साय आपको बता रहे हैं ठीक है तो देखिएगा दिर्ग और हासु तो तो जिन वर्डो के उचारण में ज्यादा समय लगता है, यहीं हासु की तुलना में, ठीक है, अगर हासु को बोलने में आपको यह घंटा लगा, तो इसको दो घंटा लगेगा, इसको अगर आप विदिन सेकंड बोल रहे हो, तो इसको सेकंड से भी कम, माइक्रो में आप इस ठीक है, देखेगा, दीर्डे में हमेशा क्या होगा, ज्यादा, हासु में क्या होगा, कमी, ठीक है, तो चलिए मैं लिख दे रहा हूं परिभासा, तो जिन वर्डो के उचारण में क्या होगा, लिख लिजेगा, आप लोग भी, लिखिएगा, जिन वर्डो के उचारण में ठीक है न उच्छारण में उच्छारण में कम समय ठीक है न कम समय बस यही में इसको झोड़ 플oga चोड़ देरा हूं आप लोग आगे रिख लीजीए जिन वर्डों के उच्छारन में कम समय लगे, क्या पहलाएगा, हाथ़न वर्डों के उच्छारन में हांस्यों की तूलना में ज्याधा समय लगे हाथ सु की तूलना में ठीक है ना हाथ सु की तूलना में ज्यादा समय लगें ठीक है ना ज्यादा समय लगें ज्यादा समय लगें क्या कहलाएगा दीर गुस्वर कहलाएगा बिल्कुल लिख लिए कैसे रिखे हाथ सु सुर दीर गुस्वर सबसे कहते हैं हमको कुछ रटना ही है हमको बस इतना करना है कि हासु का मतलब क्या होता है तो हासु का मतलब हो गया कमी आभाव हासु का मतलब क्या हो गया कमी आभाव दीर का क्या मतलब हो गया ज्यादा ठीक है दीर का क्या मतलब हो गया ज्यादा तो देखेगा हासु और दीर्ग में देखेगा जब आप दी प्लूप्त का होता है छुपा हुआ ठीक है ना और ये कहां छुपे होते हैं सब्द में छुपे होते हैं, कहां छुपे होते हैं, सब्द में छुपे होते हैं, ठीक, जैसे अभी मैंने कोई नाम लिया, एक नाम मैंने लिया यहाँ पर, ओम, क्या नाम लिया, लिखा ओम, ठीक है, ओम नमस सीवा, ओम नाम का वेक्ति भी होता है, ठीक, तो जैसे मैंने कहा ओम मेरे बदल वैठा है मैंने ओम से कहा ओम उठ जाओ लेकिन अगर सोचो ओम हमसे सव मीटर की दूरी पे है तो क्या हम ओम को बिल्गुल बाद कहेंगे ओम उठ जाओ नहीं सुनेगा उसके लिए हमें क्या होगा एक फ्लो किया सकता होगी हमको तेज आवाज किया सकता होगी ठीक है ना हमको ऐसे कहना पड़ेगा ओम बोलिये ओम पैंग लगा ना तो होता क्या है जो प्लूप्तस्वर है तो उसमें दीर्ग और हास्व की तुलना में भी ज़्यादा समय लगता है ठीक है ना यहिनि अगर देखा जाए तो इनसे और इनसे इसमें ज्यादा समय लग तो जाना लगा कि नहीं लगा तो जब कोई ब्यक्ति आप से डिस्टेंस पे है 100 मीटर, 500 मीटर, 50 मीटर, 20 मीटर की दूरी पे है तो आप उसको एक फ्लो के साथ आवाज दोगे और जब उस फ्लो के साथ आवाज दोगे तो ये वर्ण अपने आप आ जाएगा ये वर्ण कहा आप आया वही क्या है पुलुक्तसर है बिल्कुल समझ में आ गया बहुत कम एजाब में पूछा जाता है हलाकि आपसे पूछ ले रा तो कैसे पूछेगा पता है पूछेगा आपसे चलिए चलिए कुष्चन करवा ही दे इनमें से कौन सा पुलुक्तसर है ठीक है ना ऐसे आपको दे देगा एहां में लिक दे रहा हूं इसको रॉफ कर दे ठीक है इसको बिल्कुल समझ में आ हुगी हासुसर और दीड दीर ख्रुप्त स्वर टिए है तो जैसे मैंने कहा जब कोरिपे ध् uwदी डिस्टेंश पे दूरी पे हो तो उस दूरी पे तो उस व्याक्थि का नाम कुछ ब्य कुछ मांदब का इस्थान का नाम ठीक है हम इक फडु प्रों आप लेते हैं जैसे मैंने कहा मैं यह बगल बैठा है हमने कहा लेकिन जैसे कि यह 50 मीटर की दूरी पे हमसे हो गया मैंने इसको कहा ओम ठीक है तो जैसे ही मैंने यह कहा तो एक वर्ड बीच में जनरेट हुआ और वर्ण ऑऎल या वह वैं होगे में कोई और यह प्रेट सब्सक्राइब है ठीक है एक दिख रहा हूं रमेश यह आप्शन दी आप्शन में महेश और सी आप्शन में यही रमेश मैं दिख दिख रहा हूं ठीक है आप्शन में वह समझ चुके होंगे आपका उत्तर भी आचुगा होगा उत्तर क्या होगा यह वाला उत्तर होगा यह वाला ठीक है क्यों क्योंकि ओं रमेश रमेश ओं महेश ठीक है तो यह सब क्या होंगे पुलुप्तसर हो गया जैसे देखिएगा रमेश महेश दिनेश बोलते नहीं है अगर ये डिस्टेंस पे हैं दिनेश ठीक बस ये सब आपको पिल्कुल उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा ठीक तो ये प्रूप्स और समझ में आया आया की नहीं आया चलिए बसाइए गरभण से सकने ठीक है चलिए उसको अम्रब कर देखे हैं my cousin नोट कर लीजिए अब देखिए गाया मैने कहां हास्तों और हमने आप से कहा हा जो आपा century है अब कलूप्त और देगे समय ही सब्से ज्यादा समय उसमें और इस SECS एग यह तो इस में और देखा जाए तो इसमें टाइम आपको ज्यादा लग जाएगा, ठीक है, इसमें टाइम आपको ज्यादा लग जाएगा, इसके अधर इच्छा, तो जैसे देखिएगा, हम बूल रहे हैं, वर्ड बूल रहे हैं, आ, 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 इसमें टाइम लगा, आ, आ, देखिएगा, इसमें टाइम लग यह हासुसर हो गया, ठीक है, इसके अलावा हमने कहा, E और E, देखिएगा, ये, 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 और ये वाण, ये का और है, री, ठीक है, तो ये जो है, आपके हासुसर हो गया, हासोस्वर की संख्या कितनी होती है चार होती है हासोस्वर की संख्या कितनी होती है चार होती है जा में पूछा भी जा सकता है हासोस्वर की संख्या कितनी होती है चार होती है कौन-कौन से है आ-ई-उ-री ठीक और दी को सवरो की संख्या कितनी होती है साथ होती है और दोनों मिलाकर ग्यारा सवरो की संख्या ग्यारा ठीक है तो देखे लिए हो गया यह हो गया और इसके बाद यह हो गया और इसके बाद जो है यह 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 और यह टोटल कितने हो गया हांसुरोगी संख्या साल ही अच्छी और ध्यान दीजिएगा हम आपको और आसान कर दे रहे हैं जैसे यह दुन में आये गां साश हांसुर है पेपर में आएगा सिपाजी पे तो सेवर है सब्सक्राइब पहले लिए लिए पॉर्णर पे किसमने कहा था आएगा आएगा तो आएगा ठीक है पीछे 10-11 सामिटा अब रिजास पनुवागा इस शेत्र में तो बिल्कुल उसको नोट करिएगा और रट लीजिए का रट नहीं समझ लीजिए ठीक है क्योंकि रट निक ज यह झायादा दूसरी बात जो बहुति गए और पहली बात बोला वहासुसर सब्सक्राज चाहें догसुत हाव् अइस मेंग होता ही लेखिएंग इसुअ में मात्रा उत्र लगा है नहीं लेकेगा मात्र लगा नेधने लगा है न कुनne luc agar 750 दीना हो गया आधी आध गऑर कभी-आपक सब्सक्राइब आफ यह को इंबें एक्ष़क करने के लिए पूछ लेता है हम न आपको है और पुल्ट मैं अलरेडी आपको बता चुका हूं आपको मैंने चलिए एक बार कि में रिविजन कर लेते हैं भाद की तदेखे काच अच्छा में सबसे पहले मैंने आपको वर्ण बताया वर्ण तो मैंने आप だ च्छोटी से च्छोटी धुनी जिसके टुक्डे नहीं कर सकते वान कहलाता और वान माना में क्या बता है तो मैंने कहा हो वानों का ब्यौ實 저희가 यह हो थीक है इसके लाव़ मैं आपको बताया हूँ वान में सवर और बैंजन तो मैंने कहा है था कि वी संग्या काऊंड होती है स्वर गयारा होते हैं 11 होते हैं लेकिन 21 होती हैं 21 हो जाते हैं छो सब्सक्रतता से बोला झाइदा से key祖ा स्ष्वर की तीन प्रकार की होते हैं हास उस्वर, दील उस्वर और प्लुप्त उस्वर, हास उस्वर मैंने बताया चार, दील उस्वर बताया साथ, और प्लुप्त मैंने बताया कि किसी भी नाम में, किसी भी अस्थान में, वो बीच में छुपा होता है, जब वो डिस्टेंस पे हो, दोरी पे हो, तो अपने आप आपको जो है यह सारी चीज़े बताएंगे तो कैसी लगी हमारी आज की कछ्छा के लिए बिल्कुल रामबान होने वाला है जिससे गाउं गरीब में रहने वाले बच्चों का भी भला होगा ठीक है तो आज की क्लास बस यही समात होती है हम कल की कछ्छा में फिरिंदी आगे इसको रिबीजन करके आईएगा या रिबीजन कर लीजियेगा नहीं कोई तिक्कत होगी बताएगा थाइंक्यू क्लास